कि बहुंत ही जिए भव्य तरीखे का है यह आप बणके के जो रहे कते है यह हो बहुत कभवे तरीके से गलिए है है जिस्व करने इन लिए नहीं सकते कि दोस्तों मेरे साधा बने रही है याद आप चैनल पर पहली बार है प्लीज लाइक शेर सब्सक्राइब ज़रू कर लीजिए गा मैं आपको ऐसी बहुत खूंसुर जगह आपको दिखाता रहूँगा यह अंदर की जगह है कि यह कि आप देख सकते हो यह जो रानी थी उनकी है फोटो निकालते हैं हम खोसिस करेंगे कि दोस्तों यह मुख्य गैलरी है यहां की यह जो बहुत अच्छी तरीके से भव्व्य तरीके से बनाई हुई है मैं आपको जूंग करते हुए दिखा देता हूं कि यहां की साइद रानी है उनकी बेटी है वानी विलासा संदाइना कुछ ऐसे करके नाम है कि देखें दोस्तों कि यहां के राजा है कि यह राजा है उसके बाद यह राजा है पिक्चर आप रोयल फैमिली कि यह राजा है यहां पर जो राजा थे जितने हैं उन सभी के फोटो लगाए हुए मुझा सा लग रहा है और एक यह भी राजा है इस तरीके कि यह रोयल फैमिली की बहुत सारी यादां को यहां पर प्रोया हुआ है तो मैं आपको भी दिखाता हूं इधर का यह देखें नजारा यह भी राजा रानी की फोटो हैं और दोस्तों सबसे वड़ी बात यह है ना इस पैलेस की इसके जो राजा है वो अभी है वो विदेश में पढ़ाई किये हो हैं वो सोले में या सत्रेंवी राजा अभी है और उनकी दो एक साल पहले एक वेटा भी पैदा हुआ इस दिन चुट्टी हो गिया किसी ऐसे टाइम में जो सामका टाइम होगा डूटी टाइम के साथ बात जाओंगा तो भी मैं इधर आया हुआ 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 दोस्तो यादी मैंसूर पेलेस नहीं देखा आ अपने कुछ नहीं देखा इतनी भवय तरीके का प्लेस मैंने इतना अच्छा पैलेस मैंने अभी तक नहीं देखा यादी मैंसूर में आते हो मैसूर पैलेस नहीं देखा समझो कुछ नहीं देखा इतना खूब शुरत यह महल है मैसूर में सबसे जादा देखे जाने वाला पैलेस यहां पर सर अभी कोविड का टाइम है भीया कोविड नहीं रहता है तो 10-20,000 लोग यहां पर डेली आते हैं और यहां पर साम को 7 से आठ लाइटिंग के टाइम पर इतनी भीड रहती है कि आपको लगेगा बहुत भव्या यह तरीके का पैलेस है मैसूर पैलेस आप कभी भी सावत में आते हो तो मैसूर पैलेस प्लीज जरूल आएगा बहुत ही अच्छी तरीके का है सर आप यहां पर आये हैं पहली बार आप सही बताइए बहुत बढ़िया लगा यहां पर आकर अच्छा सर एसा जो पहलेस है आपके हिसाब से आपको लग रहा है शायद इंडिया में इसा होगा कोई दूसरी जगह मुस्किल है बहुत अच्छा जीतना ही बोलें कम है कम है इतना है कि आप एक बार आएंगे मैं यहां पर पांच बार आचका हूं फिर भी बार बार यहां पर आने लिए मैं तरस्ता हूं हो दोस्तो यह देखिए यह अंदर का नजारा नैसुर पैलेस का और दोस्तो यदि आपको वीडियो हमारी अच्छी लगी हो तो प्लीच चैनल को जरू सब्सक्राइब कर ले हैं ऐसे ही आपको बहुत सारी वीडियो आपको मिलती रहेगी और बहुत अच्छे अच्छी जगों क के बहुत अच्छे मंदिर साथ के बहुत अच्छे घूमने के जगे बीच और क्या बताओं दोस्तो बहुत अच्छी जगे में आपको दिखाने वाला हूं और बहुत ही जल्दी तो प्लीच चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए शेयर कर दीजिए लाइक कमेंट शेयर हाई है सर अभी दोस्तों यहां से देखेंगे देखिये ऐसे दिखाई देता है कि जूम करेंगे और साइट का अभी वटा है इसाई की आप में भी जाना है अभी तो, आभी तो उपर में और जाना है, उपर फ्लो पर भी जाएंगे पस फ्लॉर का अभी बहुत अच्छा भी वर उस्तर से जांगे परस्ट फ़्रोर के लिए रहे हैं dress को सब्सक्राखा पॉर्च डोस्तों अब !! देखें मैं को दिखाता हूँ यहां का फिर्स पलर की इसा लगता है specifically प्रफ्प्रोर का भी आपको मैं दिखाता हूं बहुत ही सांदार मैंस्तु पहले से बनाया हुआ है आप देख रहे होंगे पीछे बहुत ही अच्छा पहले से बनाया हुआ है दोस्तों कोविट का टैम से प्लीज आप भी बहुत ध्यान रखिए मास्क जड़ूर रगाईए और यदि आप यात्रा करते हैं आज पास की तो मैं तो पुलना चाहूंगा कि आप भीड़ बाड़ एलाके से बहुत दूर रहके यात्रा करें हो सकते अपने वाहन से करें यद कि यहां से ऐसा देखता है देखिए कि फश्ट प्लॉर का विव और अब करेंगे और यह आपका एक तरीके से बहुत सकते हैं यह बरांटा है साइब यहां पर देखिए यहां पर मैं भी दिखाई दे रहा हूँगा दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो पिजिए लाइक शेयर कमेंट जरूर करते रहना और अपने भाई को सस्क्राइब जरूर करना है लगा मैं ही आपको बार-बार इस तरीके के वीडियो दिखाता रहूँगा और साउत में जो टेंपल है वो भी आपको दिखने को मिले गए और नॉर्थ में आपको मत्रा बिंद्राबन हिमाचल साइड वो साइड मैं आपको बता नहीं सकता बहुत प्लानी है मेरी गुमने की तो मैं आपको वो नॉर्थ का भी दिखाने बाला हूँ इसी महीने एक द ने जूते रखे हुए थे देखे दोस्तों यह बार का भी हूँ है यह आप देख रहे होंगे प्लीज आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट जरू कर देए और प्लीज यार पहली बार चैनल पर आयो तो सब्सक्राइब जरू कर दीजिए जय वारत रादे रादे तो जहां पर गबर का था ठिकाना जहां पर वीरू को और जय को बांदा दा हतकड पहाडियों में पर थोड़ी ही देर में वो जगए पर हम पहुंचने वाले हैं पहाडियों की उपर चड़ाईयों पर आसमान के करीब और पहुंच चुके हैं हम यह खतननाक पहाडियों पर आसमान की उचाईयों को छूते हुए खत्रे के बुलकुल करीब अभी हम जा पह बसंती इन कुटों के सामने मत नाचना बसंती दो ओभा का जिए ओटा और यह उन्हारे बहाँ एंट अप्तरा इंजीनियर हैं बेंगलोर्ट से आए हुए और यह मारे अधिया है जार कंट सुन्दार कपल हैं और कन्नाटक से हैं यहीं से तो रादे रादे बोल दीजिए रादे रादे रादे